जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं अंजलि नारायण नैवेद्य में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं high protein sprouted chana cutlets. तो आइए शुरुआत करते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इन्हें लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।
Sprouted black chana cutlet बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक कटोरी काले चनों को तीन चार बार अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया और उसके बाद ना इसे आठ से दस घंटे के लिए पानी में भिगो कर रखा, जिससे चने अच्छे से फूल गए। और उसके बाद मैंने इन्हें कॉटन के साफ़ कपड़े में लपेट कर दो से तीन दिन के लिए रख दिया, जिसे आप देख सकते हैं कितने अच्छे इनमें कुला आ गए हैं। और अब हम एक मिक्सिंग जार लेंगे और इसमें हम इन चनों को डाल देंगे। इन्हें हमें बारीक पीसना है। पीसते वक्त आप कोशिश करें कि पानी का इस्तेमाल कम से कम हो, क्योंकि ये पतला हो जाएगा ना तो कटलेट जो है ना वो एकदम शेप में नहीं बन पाएँगे। तो आप बहुत थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही इसे पीस लें। ये देखिए, इसे हमने पीस कर तैयार कर लिया है। बहुत थोड़ा सा पानी डालकर ही हमने इसे पीसा है। और अब हम इसमें डाल रहे हैं उबले हुए आलू, जिन्हें हमने मैश कर लिया है। ये चार बड़े उबले हुए आलू हैं। और अब हम इसमें डाल रहे हैं कुछ मसाले, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, गरम मसाला, नमक और अमचूर पाउडर। थोड़ी सी हम इसमें डाल रहे हैं हींग, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, हरा धनिया और इन सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे। और ये देखिए, इसे हमने अच्छे से मिला लिया है। आप इस कटलेट रेसिपी को ना बिना चनों को स्प्राउट किए हुए भी बना सकते हैं। नॉर्मल चनों को बस पानी में भिगो कर रखें और फिर उन्हें मिक्सी में बारीक पीस लें। और अब हमने हाथों को अच्छे से ग्रीस कर लिया है और थोड़ा मिक्सचर लेके इस तरह से इसे कटलेट का शेप दे दिया है। बाकी सभी को भी ना हमें इसी तरह से बना लेना है। आप इन्हें कोई भी शेप दे सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। और ये देखिए, हमने चार कटलेट बनाकर तैयार कर लिए हैं। आइए इन्हें तल लेते हैं। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। मैं इन्हें शैलो फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। और अब हम इन्हें बहुत ही ध्यान से तल लेंगे। थोड़ा थोड़ा तेल जो है ना वो चम्मच से इनके ऊपर भी डाल दें। और अब हम इन्हें बहुत ही ध्यान से पलट लेंगे ताकि ये दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिक जाएं। इन्हें हमें दोनों तरफ से अलटते पलटते हुए अच्छे से क्रिस्प होने तक, गोल्डन कलर आने तक सेक लेना है। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है। स्प्राउटेड चना हमारी हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है, तो आप इस रेसिपी को ना अपनी ब्रेकफास्ट रेसिपीज़ में ट्राई कर सकते हैं। और अब हम इन्हें फिर से पलट लेंगे ताकि दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिक जाएं।
कटलेट अच्छे से सिक चुके हैं और अब हम गैस बंद करेंगे और इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। और ये देखिए Sprouted Black Chana Cutlet बनकर तैयार हैं। आप इन कटलेट्स को ना सॉस के साथ, ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और अब हम इस पर रखते हैं एक तुलसी का पत्ता, क्योंकि हमारे ठाकुर जी का भोग बिना तुलसी के नहीं लगता है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।